Hello friends, welcome in our channel. मैं गोविंद शर्मा आपका विजेता Batch में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं डांस फॉर्म इन India. हमने classical dance कर लिए, हमने कुछ लोक नृत्य कर लिए हैं। आज की क्लास में हम इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए पढ़ना जारी करेंगे। बेटा अगर आप इस चैनल पर आ ही गए हैं, इस वीडियो पर आ ही गए हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे पूरी देखने के बाद ही इसको लाइक करें, अन्यथा मेरे को डिसलाइक भी पसंद है। चलते हैं डांस की वीडियो करते हैं, डांस की सारी चीज़ें करते हैं, लोक नृत्य करेंगे। लोक नृत्य में आज का जो हमारा राज्य रहने वाला है वो हम झारखंड से शुरू कर रहे हैं बेटा। अब झारखंड बहुत बड़ा राज्य है और इस राज्य में अलग-अलग प्रकार की जनजातियां निवास करती हैं और अलग-अलग प्रकार की जनजातियां समुदाय निवास करते हैं जो कि नृत्य और त्योहारों से भरा पड़ा है, यानी कि पूरा भारत ही भरा पड़ा है। हालांकि झारखंड के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो झारखंड के बारे में मैं बोल रहा हूं। तो पहला आपका जो नृत्य हो जाएगा संथाल। क्या है? थाल। संथाल नृत्य आपका किस राज्य में किया जाता है? तुरंत आंसर होना चाहिए, आपका झारखंड में किया जाता है। तो जो संथाल जनजाति है, संथाल जनजाति जो है वो संथाल नृत्य करती है। ये मुख्य रूप से झारखंड में और पश्चिम बंगाल में फेमस है। यह नृत्य समूह में किया जाता है। यह असम, मिजोरम के बांस नृत्यों के लिए या फिर उनसे काफ़ी मिलता जुलता है। जैसे कि आपको पता है मिजोरम के अंदर बांस पर एक नृत्य किया जाता है जिसका नाम है चेराओ। चेराओ नृत्य से ये काफ़ी मिलता जुलता नृत्य है। तो संताल नृत्य किस राज्य का विशेष का नृत्य है? झारखंड का, पश्चिम बंगाल का। कौन सी जनजाति करती है? संथाल जनजाति इसको प्राय करती है और यह नृत्य असम और मिजोरम के बांस नृत्यों से काफ़ी मिलता जुलता है या काफ़ी मैच करता है। उसके बाद आगे चलेंगे, अगला करेंगे, ध्यान से सुनना। ये नृत्य आपका है बोराओ नृत्य। बोराओ नृत्य आपका किस राज्य विशेष में है? झारखंड में किया जाता है बोराओ, है ना। खंड खंड हो जाएगा बोराओ, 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 बोराओ झारखंड में किया जाता है। दो चार बार बोलेंगे याद हो जाएगा। अब इसको ना उरा, उराओ जनजाति करती है। उराओ जनजाति किस राज्य में है? तुरंत आंसर आना चाहिए, झारखंड में है। पहली बात, उराओ जनजाति किस राज्य में? झारखंड में। ये कौन सा नृत्य करते हैं बेटा? बोराओ। देखो उराओ बोराओ, उराओ बोराओ, दो चार बार बोलोगे अपने आप थोड़ा सा राइमिंग आने लग जाएगी। उसके बाद देखो हजारीबाग में ये नृत्य किया जाता है। इस समुदाय को उराओ समुदाय को हम कुरूख समुदाय, समुदाय के नाम से भी जानते हैं, याद रखेंगे। तो बोराओ नृत्य है ना, कहाँ किया जाता है? आप याद रखेंगे झारखंड में किया जाता है। उसके बाद मुंडारी, देखो मुंडा, मुंडा, मुंडारी, मुंडारी नृत्य मुंडा समुदाय करते हैं झारखंड के और उड़ीसा के। यह नृत्य प्राय महिलाओं पर केंद्रित होता है। मुंडा अब याद रखना मुंडा जनजाति, बिरसा मुंडा का नाम सुना होगा तुमने, तो मुंडा जनजाति कहाँ है? झारखंड में है, है ना। उसने मुंडा निकाला बाहर तो उसने उस मुंडे को खंड कर दिया, खंडित कर दिया। ऐसे याद रख लो कि मुंडा जनजाति झारखंड में है और आपकी ये नृत्य कौन सी करती है? मुंडारी नृत्य करती है। याद रख लेंगे, झारखंड में एक संथाल जनजाति है, एक उरांव जनजाति है, एक आपकी मुंडा जनजाति है। एक झारखंड के अंदर ही हो जनजाति भी निवास करती है, झारखंड के अंदर ओरा जनजाति भी निवास करती है। याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे इस बात को जो मैं बता रहा हूं। उसके बाद फगुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये फगुआ जो त्योहार है ये प्रसिद्ध है होली के अवसर पर बिहार का। अगर आपसे डायरेक्ट पूछ ले कि होली फगुआ किस राज्य में मनाई जाती है तो तुरंत आंसर बिहार होना चाहिए। हालांकि झारखंड के कुछ इलाकों में भी मनाई जाती है। बसंत उत्सव होली के दौरान ऐसा किया जाता है। तो फगुआ डांस या फगुआ त्योहार बिहार झारखंड का फेमस है, याद रखेंगे। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है विरहोर नृत्य। विरहोर जनजाति पूछ ले झारखंड, आप याद रखेंगे विरहोर जनजाति पूछ ले बेटा झारखंड में है। संथाल जनजाति पूछ ले झारखंड में है। हो जनजाति पूछ ले झारखंड में है। और अगर आपसे पूछ ले उरांव जनजाति कहाँ है? झारखंड। तो झारखंड में बिरहोर नृत्य एक आदिवासी लोक नृत्य है। बिरहोर एक आदिवासी जंगल के लोग हैं जो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल राज्यों में खाना बदोश जीवन व्यतीत करते हैं। याद रखेंगे बिरहोर नृत्य आप याद रखेंगे आदिवासियों के द्वारा किया जाता है। कौन से आदिवासी हैं? बिरहोर आदिवासी यहाँ पर रहने वाले हैं। उसके बाद हुंटा नृत्य, देखो हुंटा नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है? आंसर आएगा झारखंड का। झारखंड का प्रसिद्ध है हुंटा नृत्य। झारखंड के संथाल परगना में छोटा नागपुर क्षेत्र के पठारी इलाकों में रहने वाले संथालों का शिकारी नृत्य है। जब ये लोग शिकार करते हैं तो उस समय ये नृत्य किए जाते हैं। देखो हुंटा, हुंटा आपको याद रखना है हंट से, है ना। हंट करते हैं, जब हंट मतलब शिकार करते हैं तब ये हुंटा डांस होता है। और शिकार करते समय किसी की मुंडी को ये खंड कर देते हैं, उसके है ना टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। तो खंड से याद हो जाएगा झारखंड, हुंटा से हंट से याद हो जाएगा हुंटा नृत्य शिकारी के दौरान या शिकार के दौरान किया जाता है। उसके बाद जननी झूमर, ये भी इंपॉर्टेंट है जननी झूमर। देखो अगर आपसे पूछ लेना घूमर, तो घूमर नृत्य राजस्थान का प्रसिद्ध है, याद रखना। अगर आपसे पूछ ले घुमरा, तो घुमरा नृत्य बेटा आपका उड़ीसा का प्रसिद्ध है। अगर आपसे पूछ ले झूमर, तो झूमर नृत्य आपका झारखंड का प्रसिद्ध है। जयपुर झारखंड और जयपुर झूमर याद रख लेंगे। जनानी झूमर महिलाओं का एक नृत्य है जो मुख्य रूप से बरसात के मौसम में खेती के दौरान किया जाता है। इसको याद रखना, ध्यान रखना, महिलाओं पर केंद्रित ये नृत्य है। मर्दानी झूमर भी है। देखो एक तो हो गया जनानी झूमर, जनानी इसमें महिलाएं नाचेंगी। एक हो गया मर्दानी झूमर, इस पर पुरुष नाचेंगे। ये रहा मर्दानी झूमर, नागपुरी समुदाय पुरुष द्वारा किया जाता है, याद रखेंगे। फसल के बाद ये नृत्य किया जाता है प्राय।
कर्मा नृत्य, ये भी इंपॉर्टेंट है। कर्मा नृत्य झारखंड का है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नृत्य जो है ये कदम नामक एक पेड़, पवित्र पेड़ से लिया गया है। कर्मा का शब्द जो है कदम नामक एक पेड़ से लिया गया है। पेड़ के रोपण के लिए ये नृत्य किया जाता है। जब इस पेड़ का रोपण करते हैं तो ये नृत्य प्राय किया जाता है उत्सव के रूप में कर्मा। उसके बाद झीका दसेन, ये भी इंपॉर्टेंट है। जयपुर झीका और जयपुर झारखंड याद रखेंगे, थोड़ा सा राइमिंग कर देंगे। झारखंड में झीका दसेन ये संथाल जनजाति के द्वारा किया जाता है। बुरी आत्माओं के प्रभाव को दूर करने के लिए युवा पुरुषों को प्रशिक्षित करते हैं ये लोग, है ना, उनको ट्रेनिंग देते हैं। इसी चीज को हम झीका दर्शन कहते हैं, याद रखेंगे झीका दर्शन। उसके बाद कंडसा कलश यात्रा, ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कंडसा कलश यात्रा, कंडसा, कंडसा कलश यात्रा किस राज्य की विशेष है? याद रखेंगे कंडसा नृत्य शैली है जिसमें कलश यानी कि मिट्टी का बर्तन लेकर ये नृत्य किया जाता है। प्राय महिला प्रधान नृत्य है। तो कंडसा नृत्य महिला प्रधान नृत्य है और ये एक प्रकार की कलश यात्रा के रूप में किया जाता है। कंडसा, है ना, अगर एक महिला कंडसा मतलब कलश सिर पर रखेगी और कलश अगर नीचे पड़ गया तो कलश खंडित हो जाएगा, तो खंड से बन जाएगा क्या आपका, बन जाएगा आपका झारखंड। याद रखना, इसको राइमिंग कर लिया करो ऐसे। झारखंड के कुछ अन्य नृत्य मेरे भाई इस प्रकार हैं। झिटका, डांगा, पुरुष महिलाएं दोनों करती हैं। लहसुआ, लहसुआ नृत्य छोटा नागपुर पठार का एक प्रसिद्ध नृत्य है, याद रखेंगे। जमदा या जामदा नृत्य किस राज्य का विशेष है? तो याद रखना झारखंड का विशेष है। तो झारखंड में आज हमने सीखा कुछ नृत्यों के बारे में, जिनमें से इंपॉर्टेंट नृत्य मैं आपको बता देता हूं। कर्मा नृत्य याद रखना है, कंडसा कलश यात्रा याद रखनी है, बिरहोर नृत्य याद रखना है बेटा, बिरहोर नृत्य याद रखना है, आपके पेपर में आएगा, याद रखना, याद रखना और ध्यान रखना। उसके बाद कर्नाटक कर रहे हैं। कर्नाटक भारत का एक, भारत के पश्चिमी तट पर स्थित राज्य है, आपको पता है। कर्नाटक यानी कि नाटक, कर्नाटक भाई तू नाटक कर ले, है ना, इसकी थोड़ी सी राइमिंग मैं नाटक से बनाऊंगा इसकी। झारखंड को खंड से हटारी नृत्य, देखो हटारी, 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 हटारी नृत्य, है ना, ऐसे याद कर लो, हटारी, ए हटा ले ना तो नाटक कर दूंगा भाई मैं यहाँ, तो हटारी यानी कि नाटक यानी कि कर्नाटक, है ना। याद रखना बोलक आठ, उम याट या फिर कोम्ब आर्ट इस नृत्य के विभिन्न रूप हैं, जिसमें आठ शब्द आ जाए ना, याद रखना आठ, आठ शब्द जहां भी आ जाए तुरंत आंसर लगा देना कर्नाटक, मैं बोल रहा हूं गलत नहीं होगा।
बोलक आट बहुत बार पूछा गया है, उम याट एक दो बार पूछा गया है, ये कुंभ याट एक बार भी नहीं पूछा गया है। तो आट शब्द कर्नाटक और हटारी, हटारी नाटक कर दूंगा नहीं तो याद रख लेंगे, कर्नाटक में नृत्य होता है। अब ये आ ही गया बोलक आट। बोलक आट को कोंडवा पुरुष करते हैं, है ना। खुले मैदानों में तेल के दीपक के साथ काले कपड़े पहनकर इस नृत्य को प्राय किया जाता है। याद रखेंगे, आट आ गया, कर्नाटक हो जाएगा। उसके बाद उम आट हो गया, उम्मत आट या उम आट, मैंने आपको बताया था कुर्ग क्षेत्र में किया जाता है, कोंडवा महिलाएं करती हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कुर्ग क्षेत्र में कौन सा समुदाय निवास करता है, कोंडवा। और कुर्ग जो है भारत में वो किस राज्य में है, तो कुर्ग भारत के कर्नाटक राज्य में है। और कुर्ग भारत में क्यों प्रसिद्ध है, कुर्ग भारत में कॉफी के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। इस बात की चर्चा भी दिमाग में होनी चाहिए। आगे चलते हैं बेटा। उसके बाद कुंभ आट, कुंभ आट मैंने फिर बताया था, आट शब्द जैसे ही आएगा तो तुम याद रखना इसके लिए नाटक यानी कि कर्नाटक। ये भी एक भक्ति नृत्य है जो कोंडवा पुरुष करते हैं, ये मंदिरों में किया जाता है। आगे चलेंगे, बहुत बढ़िया। वीर हो तुम, देखो ये बहुत बढ़िया है। वीर घसे या वीर घासे या वीर भद्रना कुंथिया, देखो ऐसे याद कैसे करेंगे, वीर हो तुम, है ना, वीर हो तुम नाटक मत करो, यानी कि कर्नाटक बन जाएगा, वीर घासे कर्नाटक। वीर हो तुम। कुंथिया नृत्य कैसे याद करेंगे, कूणथिया जो नाटक कर रही थी, है ना, कूणथिया जो नाटक कर रही थी, तो कुंथिया नाटक कर्नाटक। अब इनमें पढ़ लेंगे। वीर घासे जो नृत्य है ना, जुलाई और अगस्त में किया जाता है, है ना, याद रख लेंगे, श्रावण के माह और मैसूर क्षेत्र में प्रसिद्ध है। दशहरे के जुलूस के रूप में इसको प्रदर्शित किया जाता है। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा नृत्य दशहरे के उपलक्ष्य में किया जाता है, आंसर आएगा वीर घासे नृत्य, आपको याद हो गया होगा, कर्नाटक में किया जाता है, है ना भाई। आगे लिखेंगे भूतड़ा कोला, है ना, याद रखेंगे भूतड़ा कोला। अब भूत ऐसे होते तो नहीं है, लेकिन वो नाटकों में जरूर आते हैं। तो भूत से अगर कोई डांस आए तो तुरंत आंसर उसको नाटक से फ्रेम करके आप लगा देंगे कर्नाटक में। भूतड़ा कोला नृत्य अत्यधिक शैलीबद्ध है, ये तेलुगु भाषा में किया जाता है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। आबादी द्वारा पूजे जाने वाले स्थानीय देवताओं के सम्मान में किया जाता है, यानी कि स्थानीय देवता से याद आया, ये लोग अपने पूर्वजों को पूजते हैं, इसलिए इसका नाम भूतड़ा कोला है। इसमें यक्षगान रोक, लोक रंगमंच को प्रभावित किया है। देखो ये भी पूछेगा यक्षगान, ये नृत्य किस राज्य में, यक्षगान। अब यस्क एक व्यक्ति है, मान लेते हैं वो गाना नहीं गा रहा है और आप उससे बोल रहे हो कि गाना गा, यस्क गाना गा, गाना गा, आखिर में तुम क्या बोलोगे, यस्क नाटक ना कर गाना गा। तो यस्क गान किस राज्य का प्रसिद्ध है, ये आंसर आ जाएगा कर्नाटक का। उसके बाद आ ही गया, देखो आगे, यस्क गान किस राज्य का प्रसिद्ध है, आपका याद हो जाएगा कर्नाटक में है।
ये कर्नाटक में किया जाता है, वैष्णव भक्ति पर आधारित है, याद रखेंगे। यस्क गान का अर्थ होता है आत्माओं के गीत, याद रखना, ध्यान रखना। यह आमतौर पर सर्दियों की फसल की कटाई के बाद गांव में धान के खेतों में गाया जाता है या फिर किया जाता है, याद रखेंगे, ध्यान रख लेंगे। उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार छपा है, बायालता, बायालता, बायालता डांस किस राज्य का है, है ना। अब लता भी क्या करती है, नाटक करती है, याद रखना, लता नाटक कर रही है। बायलता कर्नाटक का लोक प्रदर्शन है, याद रखना, ओपन एयर में किया जाता है। महाकाव्य, कविताएं और पुराणों की कहानियां इस नृत्य के मुख्य प्रस्तुति है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला है, मैंने बताया था कुंथिया, कुणथिया जो नाटक कर रही थी, तो कुंथिया फिर आ गया, तो कुंथिया नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है, कर्नाटक का, याद रखेंगे, याद रखेंगे। भूत आराधना शैतान की पूजा का प्रतिनिधित्व करता है। उसके बाद गारुडी, गारुडी है ना, गारुडी, ऐसे ऐसे इसको यहां रख लो, कार उड़ी। अब कार ऐसे तो उड़ नहीं सकती, ये नाटक में ही उड़ सकती है। गारुडी, कारुडी, नाटक, कर्नाटक, है ना। ये कठपुतली नृत्य है, यानी कि कठपुतली का प्रतीक है। अलग अलग स्टैचू बनाकर लोग इस डांस को करते हैं, आपको दिखाई भी दे रहा होगा फोटो में। विशेष रूप से जुलूसों के दौरान बुराइयों को दूर करने के लिए ये नृत्य किया जाता है, याद रख लेंगे, बहुत बढ़िया। फिर मैंने आपको बताया कुंथिया नृत्य किस राज्य का है, याद रखना। डोलू कुंथिया, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। डोलू कुंथिया कुरुब्बा नामक चरवाहा समुदाय इसको करता है, याद रखेंगे। डोलू कुंथिया है ना भाई। नागामंडलम याद रखना कर्नाटक का एक नृत्य है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो अब आया है कमसाले, है ना। कमसाले नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है, नाटक का, है ना, कर्नाटक का। अब आपका एक दोस्त है, वो आ नहीं रहा है, आप उसको बुला रहे हो, आप क्या बोलोगे उसको, अरे कमसाले नाटक मत कर, कमसाले नाटक मत कर, तो कर्नाटक बन जाएगा कमसाले नृत्य के लिए। तो कमसाले नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है, याद रखेंगे। भगवान महदेश्वर की याद में किया जाता है, अनूठी लोक कला है और पीतल से बने वाद्य यंत्र इसमें बजाए जाते हैं, ये याद रखना। उसके बाद सुगी, सुगी नृत्य याद रखेंगे, सुगी नृत्य ये भी कर्नाटक का एक नृत्य है। देखो कितने नृत्य हैं कर्नाटक के। अति कल, कलंजा, अति कलंजा, अति कलंजा, इसको कौन सा समुदाय करता है, नाल के समुदाय इसको करता है, याद रखना। इसमें भी ऐसे ऐसे थोड़ा सा स्टैचू बनाया जाता है। उसके बाद कर्नाटक के कुछ अन्य नृत्य हैं, आप पढ़ लेना, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, याद रखना, इनको मैं डाल दूंगा पीडीएफ को। अगला है केरल। केरल राज्य के विशेष नृत्य हम यहाँ पढ़ेंगे। केरल राज्य भी आपको पता है कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित राज्य है केरल। केरल की राजधानी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे मेरे को।
अगला नृत्य जो केरल का है मुडियेटू, मुडियेटू नृत्य याद रखेंगे। मुडियेटू नृत्य को 2010 में यूनेस्को की मान्यता प्राप्त है, जिसको सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधित्व सूची में शामिल किया गया है। मुडियेटू नृत्य किस राज्य में किया जाता है? आंसर आएगा केरल में। याद रखेंगे, ध्यान रख लेंगे। ये नाम भी देखो कैसे कैसे हैं। थिरुवा, थिरुवा याद रख लो वैसे इसको इतना, थिरुवा, थिरुवा नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है? याद रखेंगे केरल का है। भगवान शिव के जन्मदिन पर यह नृत्य किया जाता है मलयालम महीने में या मलयालम महीने के धनु महीने में। धनु महीना मतलब क्या है? दिसंबर और जनवरी का महीना, धनु महीने में। कोलकली, कोलकली देखो कैफ और कर, आ, केरल और कैफ और कोलकली, तो केरल कोलकली का एक नृत्य है या कोलकली केरल का एक नृत्य है, मालाबार क्षेत्र में प्रसिद्ध है। आगे चलेंगे, बहुत बढ़िया। ओपाना, ओपाना, ओपाना है ना, ओपाना मालाबार के मुसलमानों के बीच प्रसिद्ध एक गीत व नृत्य प्रदर्शन है। मोपाना, मोपाना, मोपाना नृत्य किस राज्य का है? केरल का है। मोपाना याद रखेंगे। मोपाना है ये, मोपाना है ये, मैं क्या पढ़ रहा हूं देखो, ये मोपाना है, दिमाग मेरा ना खराब है आज। ये क्या मोपाना लिखा है या ओपाना लिखा है? ओपाना है ये। <laughs> चलो बहुत बढ़िया, इसको ओपाना ही पढ़ लेना। ये बहुत बढ़िया है। कुंबत कली या कुमती कली, कुमती कली, कै फॉर केरल, कै फॉर कुमती कली, याद रखेंगे केरल राज्य का बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट कुमती कली। कुमती कली से क्वेश्चन आएगा, बेशक स्टार लगा लो कि आपसे पूछेगा दक्षिण भारत का एकमात्र मुखोटा नृत्य कौन सा है, दक्षिण भारत का या केरल का एकमात्र मुखोटा नृत्य कौन सा है, तो कुमती कली याद रखना, मुखोटा लगाकर किया जाता है, आपको दिखाई देगा, ये बहुत बार पूछा जाता है। उसके बाद चविट्टू नाटकम ये कहाँ किया जाता है, ये भी केरल में किया जाता है, याद रख लेंगे, बहुत बढ़िया। अगले नृत्य हैं कन्या कली, कन्यार कली, कन्यार कली, कन्यार। कन्यार कली को याद रखना, कै फॉर कन्यार, कै फॉर केरल। केरल के डांसों में कै आता है आगे, याद रखना, ये भी पढ़ लेना तुम। उसके बाद ये भी, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ लेना, लेकिन फिर भी ये नृत्य पढ़ लेना, ये भी पढ़ लेना, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन पढ़ लेना, पढ़ लेना ये नृत्य। उसके बाद अगर कोई स्लाइड अच्छी होगी तो मैं बताऊंगा आपको। ये सही है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, मंगलम कली किस राज्य का प्रसिद्ध। देखो कली आ गई, कै फॉर कली, कै फॉर केरल, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। विवाह समारोह पर मनोरंजन के रूप में मंगलम कली किया जाता है, ये पूछेगा आपसे पेपर में, लगा लो स्टार।
थुलाल नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है? थुलाल, देखो लाल करेला, इस किसी को करेला खिला दोगे तो वो लाल हो जाएगा गुस्से से, है ना। कड़वा कले खिला लो किसी को, वो लाल हो जाएगा। तो थुलाल नृत्य याद रखेंगे किस राज्य का प्रसिद्ध है, ये आपका केरल का है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। कुट्टीयट्टम, ये बहुत बढ़िया है, कुट्टीयट्टम बहुत बहुत शानदार है। यह भारत की सबसे पुरानी जीवित नाट्य परंपराओं में से एक है। कुट्टीयट्टम, कुट्टीयट्टम, कुट्टीयट्टम याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। पूछा गया है कुट्टीयट्टम, यहां पर थुलाल फिर से आ गया, ओटम थुलाल, ध्यान रखेंगे ये नृत्य आपका केरल राज्य का प्रसिद्ध है। ओटम थुलाल केरल राज्य का प्रसिद्ध है। जितने भी केरल के प्रसिद्ध राज्य थे, सॉरी नृत्य थे, वो मैं आपको करा चुका हूं, आपको जस्ट रिवाइज करना है। ये आज थोड़ी सी लंबी स्लाइड थी, इसके बाद कल की क्लास में हम बात कर रहे होंगे बेटा कुछ अन्य नृत्यों की, ध्यान रखेंगे, याद रख लेंगे। आप लोगों को ये पढ़ना पड़ेगा, उचित रूप से पढ़ना पड़ेगा, कौन सा नृत्य कौन से त्यौहार पर किया जाता है, कौन सा नृत्य कब किया जाता है और कौन सा नृत्य क्यों किया जाता है, ये सारी बातें आपको पढ़नी पड़ेगी। मैं आपको थोड़ा सा थोड़ा सा डीपली पढ़ा रहा हूँ, कुछ बातें अच्छी अच्छी हैं और कुछ बातें मैं छोड़ भी रहा हूँ जो कि गैर इंपॉर्टेंट हैं, यानी कि नॉन इंपॉर्टेंट हैं, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कल की क्लास में फिर मिलते हैं।